वेलकम टू सर्मद्स फूड आज बनाएंगे शाही तुकड़े अपने स्टाइल में हमें इसके लगेंगे ब्रेड फ्रेश क्रीम ड्राय फूर्ट्स आप अपने पसंद के ले सकते हैं चीनी शकर कस्टर्ड पाउडर और दूद बस इतना इटम्स लगेंगे बनाते हैं से ए इसी घी या तेल में गर्म कर सकते हैं इसे अच्छा सा रोस्ट करना है मैं यह देखें गोल्डन फ्राय करना है सुने रहा होने तक हमें से फ्राय करना है ज्यादा नहीं करना है बस गोल्डन होने तक हमें इस तरह से से क्रंची बनाना है और यह हो गया बस इसी तरह से आप अब को repeat करना है सारे breadz और roast करना है चले, दूद गरम करते हैं इतने breadz के लिए इतना दूद काफी होगा, आप अपने हसाब से ले सकते हैं, आप इसमें चीनिए अएट करेंगे चीनि, आप अपने test के इसाब से डालें जितना मेधा पसंद करते हैं अब इसमें मैं आट करेंगे कस्टर पाउडर नहीं, आमसे एक मिस्टे को चुके हमने कस्टर पाउडर डिलेक्ट्री आट कर दिया, आप इसा ना करें, एक डीश में पहले कस्टर पाउडर को घोल ले उसके बाद डाले, नहीं तो इतनी बुरी तरह से लंस हो जाएंगे जि इसे गैस से उतार लीजिए अब जो हमारे ब्रेट से करंची हो चुके ठंडे होने के बाद आप इसे ट्रैंगल शेप में काट सकते हैं या आप उसको स्क्वेर भी कर सकते हैं इस तरह से आप कट कर लीजिए एक के दो मैक्स रहेंगे बहुत ज्यादा छोटे नहीं है ठीक है अब इसमें हम डिप करेंगे डुबाएंगे ताके वह पूरा अब्जर्फ कर ले अच्छी तरह से चूस ले ओके अब हम इसे प्लेटिंग करनेंगे आप इसी तरह से रिपीट करिए अब हर एक पीस को ओ सर्मादा चुका है अब बचा हुआ जो है आप दूद कस्टर वाला इस पर डाल सकते हैं बाकी जो रहे गई और अब्जर्फ करेगा और हमने इसमें चीनी डालिया तो यह टेस्ट के लिए बहुत अच्छा लगीगा आप इसमें फ्रेश क्रीम हैट कर रहे हैं फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं इस तरह से इसके बाद हमने कटे हुए ड्राइफ रूट्स इसमें डालें जैसा कि आपको बताया गया है आप अपनी पसंद के ड्राइफ रूट्स इसमें डाल सकते हैं ना चाहते हैं तो ना डाले यह हमारा रेडियो हो चुका है देखिए कितने अच्छे तरह से कट करके हमने इसे रखा है अब हम इसे फ्रीज में रख रहे हैं ठंडा होने के लिए स्विट डेजर्ट है डेजर्ट यूजिर थंडा अच्छा लगता है लीजिए फस्ट लाश शाहित उकड़े तयार हैं प्लीज लाइक शेर और सब्सक जीजिए